हेलो गाइस, अपने इस वीडियो में जानेंगे अगर किसी पेशेंट को तेज Fever आ रहा है, काफ़ी दिनों से आ रहा है या फिर अचानक Fever आ गया है, तो इस कंडीशन में उस पेशेंट को आईवी फ्लूइड्स देने चाहिए या फिर नहीं देने चाहिए। तो यही सब जानेंगे अपने इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखें। आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। दोस्तों, इस टॉपिक पे कई सारे मैसेज मेरे पास आए इंस्टाग्राम पे कि सर बताइए कि अगर किसी पेशेंट को अचानक तेज Fever आ जाता है या फिर तेज Fever काफ़ी दिनों से आ रहा है तो इस कंडीशन में उसको बोतल लगानी चाहिए या फिर नहीं लगानी चाहिए। दोस्तों, ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन रहता है। जो भी प्रैक्टिस करता है, अपनी क्लिनिक को रन कर रहा है, तो उसके पास पेशेंट ऐसे ओ पी डी में या फिर I P D में आते रहते हैं। तो इस कंडीशन में उनको काफ़ी कंफ्यूजन रहता है कि पेशेंट को आईवी फ्लूइड दें या फिर ना दें। दोस्तों, जब किसी को Fever आता है, आज के टाइम पे कई सारे Fever आ रहे हैं, जैसे कि डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड के Fever, viral fever भी चल रहा है। तो इस कंडीशन में होता क्या है, पेशेंट को अचानक से हाई Fever आता है। मलेरिया में क्या होता है, मलेरिया में एक ही टाइम पे Fever आता है और उस ठंड लगकर आता है। पहले बहुत ही तेज ठंड लगती है, उसके बाद धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट होता है। जब टेम्परेचर बढ़ जाता है, ठंड लगना कम हो जाती है और पेशेंट को काफ़ी स्वेटिंग होती है। अगर किसी पेशेंट को डेंगू हुआ है तो डेंगू में भी ये कंडीशन रहती है, हाथ पैरों में बहुत दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है, सर में काफ़ी तेज दर्द होता है और हाई Fever आता है। लेकिन जो टाइफाइड का Fever होता है ये स्टेप लेडर होता है, यानी कि ये धीरे धीरे बढ़ता रहता है और एक सौ चार, एक सौ तीन तक पहुंच जाता है। ये अचानक से नहीं आता है टाइफाइड Fever, ये पेशेंट को पहले से ही फील होने लगता है कि Fever आने वाला है। और जो वायरल Fever होता है ये चार पाँच दिनों तक आता रहता है, जाता रहता है, ये कभी भी आ सकता है और कभी भी चला जाता है। तो ये वायरल Fever होते हैं। तो इस कंडीशन में पेशेंट काफ़ी डिहाइड्रेट हो जाते हैं, क्योंकि खाना अच्छा नहीं लगता है, पानी पीने की इच्छा नहीं होती है, कई बार वोमिटिंग भी होने लगती है। वोमिटिंग होने की वजह से लोग खाना नहीं खा पाते हैं, पानी नहीं पी पाते हैं, ओरल फ्लूइड्स नहीं ले पाने की वजह से डिहाइड्रेशन हो जाता है, यानी कि बॉडी में पानी की कमी हो जाती है। जब पेशेंट को पानी की कमी हो जाती है तब उसको चक्कर आते हैं, यहाँ तक कि बेहोशी भी आने लगती है ज़्यादा बी पी लो हो जाने की वजह से। तो इस कंडीशन में क्या होता है, पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर बी पी चेक करता है तो बी पी पेशेंट का कम निकलता है और इसके साथ ही टेम्परेचर चेक किया जाता है। टेम्परेचर चेक करना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आपके क्लिनिक पे कोई पेशेंट आए या फिर घर पे कोई पेशेंट है, उसका टेम्परेचर ज़रूर चेक कर लें कि उसका कितना टेम्परेचर है। अगर किसी पेशेंट का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा, जैसे एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच तक है, तो इस कंडीशन में कोई भी आईवी फ्लूइड नहीं देना चाहिए, कोई भी इंजेक्शन मत लगाएं। अपने क्लिनिक पे अगर जनरल प्रैक्टिस करते हैं तो आपको इंजेक्शन लगाने से या फिर आईवी फ्लूइड देने से बचना चाहिए। सबसे पहले तो पेशेंट की कोल्ड स्पॉन्जिंग करें, यानी कि उसको ठंडे पानी से पूरे शरीर में पोंछा लगवाएं अच्छी तरीके से, सर पर पट्टी रखें ठंडे पानी की। इससे क्या होगा, टेम्परेचर धीरे धीरे डाउन हो जाएगा।
जब टेम्परेचर हंड्रेड के आसपास आ जाए तब पेशेंट को आप पैरासीटामोल दे सकते हैं। इन्फ्यूजन आता है पैरासीटामोल का, वो भी दिया जाता है। इंजेक्शन पैरासीटामोल का आता है टू एम एल का, जिसको I am यानी कि इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। इसके साथ ही आप पेशेंट को टैबलेट भी पैरासीटामोल की दे सकते हैं और साथ में कोल्ड स्पॉन्जिंग भी करते रहें। अगर पेशेंट ज़्यादा डिहाइड्रेट है, गला सूख रहा है, चक्कर आ रहे हैं, बेहोशी आ रही है, बी पी ज़्यादा लो हो रहा है, तो इस कंडीशन में आपको आई वी फ्लूइड जरूर देना चाहिए। तो सवाल ये भी रहता है कि बुखार अगर आ गया तो उसको कौन सा आई वी फ्लूइड दे, कौन सी बोतल लगाएं, डी एन एस, आर एल या फिर एन एस नॉर्मल सलाइन जो होती है इसको लगाना चाहिए। दोस्तों अगर पेशेंट को वोमिटिंग हो रही है तो वोमिटिंग की कंडीशन में आपको नॉर्मल सलाइन लगाना चाहिए। अगर पेशेंट को डायरिया है फीवर के साथ में तो आपको आर एल लगानी चाहिए, यानी कि रिंगर लैक्टेट होता है उसको लगाना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें नहीं है, पेशेंट डिहाइड्रेट है, गला सूख रहा है, बेहोशी आ रही है या फिर उसको चक्कर आए हैं, तो इस कंडीशन में पेशेंट को डी फाइव, डी टेन या फिर डी एन एस की बोतल पेशेंट को लगानी चाहिए और साथ में इसमें मल्टीविटामिन का इन्फ्यूजन दे सकते हैं, जैसे कि एम वी आई आता है, इसको दिया जा सकता है। अगर पेशेंट को हाई फीवर है, टेबलेट देने से उसका टेम्परेचर कम नहीं हो रहा है या फिर स्पॉन्जिंग करने के बाद भी टेम्परेचर नॉर्मल नहीं आ रहा है, तो इस कंडीशन में आप उसको पैरासीटामोल का इन्फ्यूजन दे सकते हैं। हंड्रेड एम एल की एक बोतल आती है पैरासीटामोल की, इसको लगाने के लिए एक से डेढ़ घंटा लगता है। इसको जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना लगाएं, धीरे धीरे इस इन्फ्यूजन को लगाना चाहिए, कम से कम एक से डेढ़ घंटा लगाना चाहिए। अगर एम्पुल है आपके पास दो एम एल का पैरासीटामोल का, तब इसको I am state लगाना चाहिए, जिससे कि पेशेंट का टेम्परेचर धीरे धीरे कम हो जाता है। अगर पेशेंट को वोमिटिंग हो रही, उल्टी हो रही है, तो आई वी फ्लूइड देने के साथ साथ पेशेंट को इमसेट का इंजेक्शन देना चाहिए, जैसे कि ओंडेस्ट्रान होता है इसमें, जैसे कि वोमिटिंग रुक जाती है। इसके साथ ही पेंटॉप लगाना चाहिए, आई वी इसको तुरंत देना चाहिए। इसके साथ ही एंटीबायोटिक इंजेक्शन दे सकते हैं, जैसे सेफ्ट्रियाक्सोन, जेंटामाइसिन। पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर उसको इन्फेक्शन है, आपने रिपोर्ट टेस्ट करा रखे हैं, कौन सा फीवर निकला है, तो आपको एंटीबायोटिक इंजेक्शन भी देना चाहिए। अगर किसी को टाइफाइड फीवर है तो ये एक इन्फेक्शियस डिजीज है, संक्रामक बीमारी है। एक बैक्टीरिया होता है साल्मोनेला टाइफी, इसके इन्फेक्शन की वजह से लोगों में फीवर आने लगता है, तो इसमें एंटीबायोटिक जरूर देनी चाहिए। बिना एंटीबायोटिक के ठीक होने वाला नहीं। बाकी वायरल फीवर होते हैं, अपने आप धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, तो कमेंट करके बता सकते हैं। मैंने टाइफाइड पे ऑलरेडी कई सारे वीडियोस बना रखे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आपको समझ में आया होगा। अगर किसी पेशेंट को अचानक तेज फीवर आ जाए या फिर फीवर आ रहा है तो उसको आई वी फ्लूइड देने चाहिए या फिर आई वी फ्लूइड नहीं देने चाहिए। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।